आदे कप के माप से लेना है इसमें से हम थोड़ा बचाएंगे थोड़ा पहले डाल के देखेंगे अगर कम पड़ेगा तो बाद में दूसरा डालेंगे दो कप बारिक वाले सूजी ली है यह 300 ग्राम सूजी है लड़ू बनाने के लिए हमें बारिक सूजी का ही इस्तमाल करना है इसे पैन में डाल देंगे अच्छे से चला के सूजी को मिक्स कर लेते हैं ताकि पता चले के बाकी का गी हमें डालना है या नहीं गी को हमने अच्छ बून लेते हैं तो इसे लगातार चला के ही भूनना है और दीमी आज पे ही सूजी को हम भूनेंगे सूजी को हमने 17-18 मिनिट तक भूना है और आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसके खुस्पू भी बहुत अच्छी आने लगी है छे से साथ बदम को हमने चौप करके लिया है यह अंदर डाल देते हैं और छे साथ काजू को चौप किया है इसे भी साथ में भून लेंगे एक मिनिट लगाता चला के ट्राइफुट को भी साथ में भून लेते हैं टोटल हमने 20 मिनिट तक सूजी को भूना है गेस ऑफ कर देते हैं और एक मिनिट के लिए इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे गैस हमने बंद कर दिया है कड़ाई हमारी गरम है तो इसे चलाना जरूरी है नहीं तर दीचे से लाल हो जाएगी सूजी जो है वो जल जाएगी सूजी को हम एक और बावल में निकाल लेते हैं क्योंकि कड़ाई जो है वो गरम है तो सूजी जल जाती है इसके लिए हम दूसरे बावल में सिख कर देंगे इसे अभी हम चासनी बना लेते हैं एक कप याने 200 ग्राम चीनी है इसे इस तरह से पैन में फिला के डाल देते हैं चीनी डूप जाए इतना पानी डालेंगे ज्यादा पानी हमें नहीं डालना है आदा कप पानी हमने डाला है मीडियम फ्लेम पे लगाता चला के चीनी को मैल्ट कर लिया है अभी चासनी बॉयल होने लगी है एक तार की हमें चासनी बनानी है लो टू मीडियम फ्लेम पे चार से पाच मिनिट हमने चासनी को उबाल लिया है अभी हम इसे चेक कर लेते हैं, इसे थोड़ा ठंडा करने के बाद इसे चेक करना है, एक तार की चास्नी हमें बनानी है और एक तार बन गया है, गरम गरम चास्नी में ही हम सुजी बून के रखिए यह डाल देंगे, इसे हमें गरम चास्नी में ही डालना है, मिक्स कर लेंगे, पॉर्ण कर दें एक टेबल स्पून हमने चिरोंजी ली है यह डालेंगे यह आपको नहीं डालना है तो स्कीप कर सकते हैं अब अच्छे से मिक्स कर दिया है लड़ू का मिश्रन थोड़ा गीला लग रहा है तो सूजी चासनी सब एब्सॉप कर लेगी तो यह थोड़ी ड्राइ हो जाएगी तकन लगा के आदा गंटा इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और बीच बीच पे इसे चलाते रहना है नहीं तक सूजी का मिश्रन जो है वो घट हो जाएगा और लड़ू बना नहीं पाएगे तो इससे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है हमने इसा आदे गंटे के लिए रखा था और यह थोड़ा सा गरम है अभी तो इसका हम लड़ू बना लेते हैं पर हम एक पिस्ता की स्लाइस रखेंगे और बदाम की स्लाइस रखेंगे एक किसमिस लगाएंगे इस तरह से इसे थोड़ा गोड़ गुमा लेंगे इस तरह से हम सारे लड़ू बना लेते हैं अगर लड़ू का मिस्रें ट्रॉर ड्राय हो जाए और आप लड़ू नहीं बना पाए तो इसमें एक से दो चमबस दूद मिलाके आप मिक्स कर सकते हैं या फिर गरम घी करके इसमें डाल सकते हैं तो लड़ू अच्छे से बन जाएगा सूजी के लड़ू रेड़ी है यह एकदम टेस्टी बना है सूजी के लड़ू को एर टायट कंटेनर में भरके रूम टेंपरेशर पे 20-25 दिन तक आप स्टोर कर सकते हैं अगर आपने लड़ू बनाने में दूद का इस्तमाल किया है तो इसे रूम टेंपरेशर पे न रखे इसे एर टायट कंटेनर में भरके फ्रीज में ही स्टोर करें तो यह 15-20 दिन तक अच्छे से रहेगा रेसिपी आपको पसंद आये तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट बॉक्स में लिखके मुझे जरूर बताए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी तो मिलते हैं आगले और एक नए वीडियो के साथ में